Hello friends, welcome back to my channel. उम्मीद है आप सभी लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बढ़िया। RRB NTPC CBT 2 में लेवल 5 और 2 में टाइपिंग टेस्ट होना है, जिसके बारे में मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दूंगा और एक एक जानकारी सटीक होगी, जिसको जानने के बाद डेफिनेटली आपका एग्जाम भी क्रैक होगा और बहुत ही आपको फायदा मिलने वाला है। और वीडियो को एंड तक देखिएगा, एंड में मैं कुछ आपको बातें बताऊंगा जो आपको बहुत ही कारगर साबित होंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेवल 5 और लेवल 2 के लिए टाइपिंग टेस्ट होना है। जैसा कि आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और junior accounts assistant cum typist ये लेवल 5 की पोस्ट है और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट ये लेवल 2 की पोस्ट है। तो सबसे पहले एक स्टूडेंट का कमेंट आया था नेक्स्ट पुराने वीडियो पे कि सर मैं इंग्लिश में टाइपिंग करूँ या हिंदी में टाइपिंग करूँ, क्योंकि मैंने इंग्लिश लैंग्वेज भरी है फॉर्म भरते टाइम और इंग्लिश में मैंने पेपर दिया है। तो भाई आप इंग्लिश हिंदी किसी में भी टाइपिंग कर सकते हैं। इंग्लिश में अगर आप टाइपिंग करेंगे तो 30 वर्ड पर मिनट आपको करना है, हिंदी में करेंगे तो 25 वर्ड पर मिनट आपको करना है। कम से कम आपको 10 मिनट की टाइपिंग दी जाएगी, मतलब लगभग 300 वर्ड की इसमें मिलेगी और 10 मिनट का शायद इसका भी होगा। हिंदी के लिए जो फॉन्ट होंगे वो कृति देव और मंगल फॉन्ट करके होंगे, तो इन दोनों फॉन्ट में आपकी टाइपिंग होगी। तो आप इंग्लिश हिंदी में से कोई भी चुनाव कर सकते हैं। ये कोई वो नहीं है कि हिंदी आपने लैंग्वेज भरी है तो आपको हिंदी में करना है, आप इंग्लिश से भी कर सकते हैं। दूसरी चीज़ अगर मैं बात करूं तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको इस क्राइटेरिया में छूट मिल रही है। देखिए लेवल 2 में 8 गुना बच्चे चुने जाने हैं, तो लेवल 6 के रेंज में उसका कट ऑफ जाएगा। तो बहुत सारे बच्चों को टाइपिंग देने की मिल, के लिए मिलना है, तो आप बिल्कुल मत घबराइए, आपका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। थोड़े से नंबर कम है तब भी वो आपको टाइपिंग के लिए बुलाएंगे। और देखिए जब आपने CBT 1 क्रैक कर लिया, CBT 2 आप क्रैक करने वाले हो, तो ये टाइपिंग कौन सी बड़ी बात है, ये तो आप कर ही लोगे ना। 15-20 दिन का समय दीजिए, 30 वर्ड पर मिनट आ जाता है, बिल्कुल आ जाएगा। लेकिन इसके लिए पहला क्राइटेरिया क्या है कि आपको स्पेलिंग वगैरह याद होना चाहिए। जैसे junior J U N I O R, assistant A double S I S T A N T है ना, account A double C O U N T, spelling याद होंगी तो आपको बार बार स्क्रीन पर नहीं देखना पड़ेगा। और मान लो अगर आपने कोई स्पेलिंग गलत कर दी, जैसे मान के चलो आप लिख रहे हो because, B E C A U S E को आपने लिख दिया यू टी ई, तो आप बैक स्पेस कब जा सकते हो, जब आपने पूरा वर्ड नहीं लिखा है तब आप उसको करेक्ट कर सकते हो। पूरा वर्ड लिखने के बाद एंटर करने के बाद वो करेक्शन नहीं होगा। दूसरी चीज, आपको 95% एक्यूरेसी रखनी है और जब 30 वर्ड पर मिनट बोल रहा है ना, तो आपकी स्पीड कम से कम 32-33 तो होनी ही चाहिए, ताकि एग्जाम में आप थोड़ा सा प्रेशर होता है, 30 वर्ड पर मिनट तो आपकी स्पीड आ ही जाए। दूसरी चीज़, कुछ स्टूडेंट्स को इसमें छूट भी मिलनी है। टाइपिंग शुरू होने से पहले उनको पोर्टल पर सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। उसमें जो स्टूडेंट आएंगे वो ब्लाइंडनेस वाले स्टूडेंट होंगे, जिनका विजन लो है, जिनको थोड़ा सा कम दिखाई देता है, दिव्यांग लोग जो हैं, या फिर सेरेब्रल प्रणाली वाले या लोकोमीटर अक्षमता वाले।
लेकिन इनके इनके पास 40 परसेंट से कम का सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए, 40 परसेंट से ज़्यादा का ही होना चाहिए, तभी उनको ये फ़ायदा मिलेगा। और दूसरी चीज़, typing का स्कोर नहीं जुड़ना है। अगर हम स्टेशन मास्टर के साइको की बात करें तो 70 परसेंट सेकेंड स्टेज का और 30 परसेंट साइको का जुड़ेगा, लेकिन typing केवल क्वालिफाइंग नेचर का है तो मेरिट पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ध्यान रखिएगा कि आपको वो typing के लिए ज़रूर बुलाएंगे। और टाइपिंग स्पीड अगर आपको बढ़ानी है तो आप गूगल पर कोई भी वेबसाइट, किसी भी वेबसाइट पर जाकर typing करिए, पंद्रह बीस दिन आपकी स्पीड आ जाएगी। थर्टी वर्ड पर मिनट आप कर लोगे। जब आपने दो एग्जाम क्रैक किए हैं तो डेफिनेटली आप इसको भी क्रैक कर लोगे। और इस रेंज में, इस कैटेगरी में आने वाले लोगों को जिनके पास 40 परसेंट से ज़्यादा का सर्टिफिकेट है, वो एग्ज़ाम मतलब typing के पहले पोर्टल पर सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे तो उनको typing में छूट मिलेगी, मतलब वो typing नहीं देंगे तब भी उनका सिलेक्शन माना जाएगा। इसमें टोटल मेरिट आपकी C B T two computer based test second exam में पर ही बनना है मेरिट। इसका typing का कोई रोल नहीं है, ये केवल क्वालिफाइंग नेचर का है। और थर्टी वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और पच्चीस वर्ड मिनट पर हिंदी में, और आप इंग्लिश हिंदी किसी में भी कर सकते हो। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो जैसे मैं अपने यूट्यूब चैनल पे मैथ्स अभी पढ़ाता हूं, लेकिन धीरे धीरे मैं इंग्लिश, हिंदी, रीजनिंग, मैथ्स सारे सब्जेक्ट चालू करूंगा, क्योंकि मैं सारे सब्जेक्ट पढ़ा लेता हूं और मैं अपना बेस्ट देने की कोशिश करूंगा। और बहुत ही जो भी मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़ चुका है या जुड़ेगा उसको डेफिनेटली मैं बहुत कुछ सिखा कर जाऊंगा। आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अदरवाइज ना कर रहे हो, तो डेफिनेटली आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को दूसरे लोगों तक शेयर करिए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Do like, comment, share and subscribe. Thank you so much. नमस्कार।